लंबी खामोशी के बाद Micromax ने Dual 5 के साथ वापसी कर ली है यह कंपनी का पहला Dual Camera Phone है कागजी तोर पर Micromax Dual 5 बेहदी पावरफुल लगता है लेकिन इसके सामने चुनौती भी बहुत बड़ी है Dual 5 नामी हैंडसेट के सबसे एहम फीचर Dual Camera के ओर इशारा करता है रियर हिस्से पर 13 Megapixel के दो सेंसर हैं इन पर फोकस और Depth of Field कैप्चर करने की जिम्मिदारी है हमें Micromax Dual 5 की फोकस करने की शमता ने प्रभावित किया कलर रेप्रोडक्शन, डिटेल और शार्पनेस कैमरे के पक्ष में जाते हैं अच्छी रौष्णी वाली परिस्थितियों में फोन सटी कलर और डिटेल के साथ तस्वीरे लेता है Dual 5 से लिएगे क्लोज अप शॉट भी शांदार नजर आते हैं Dual 5 का रियर कैमरा इमेज प्रोसेस करने में थोड़ा वक्त लेता है इससे कुछ यूजर नाराज हो सकते हैं कम रौष्णी में Dual 5 के कैमरे ने अच्छी तस्वीरे ली Dual 5 में आपको 13 मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा भी मिलेगा रिव्यू के दौरान हमने पाया किया सेंसर अच्छे कलर रिप्रोडक्शन और डिटेल के साथ सेल्फी लेता है फोन में 5.5 इंच का फूल एच्डी सूपर एमोलेट 2.5 डी कर्व डिस्पले है जो हमारे विचार से ब्राइट और शार्प है कलर काफी वाइबरेंट है और टच सेंसिटिविटी भी बहतरीन है डूल फाइब के व्यूइंग एंगल भी ठीक ठाक है डूल फाइब में ओक्ताक और क्वालकॉम स्नैप ट्रेकन 652 प्रोसेसर के साथ 4GB RAM दिये गये है और इन्बिल्ट स्टोरेज 128GB है इसे भी फोन की एहम खासियत मानना होगा फोन ने आम पर्फॉमेंस में हमें प्रभावित किया मल्टी टास्किंग के दौरान ये कभी भी धीमा नहीं पड़ा डूल फाइब ने बिना किसी दिक्कत के HD वीडियो भी प्ले की फोन Android 6.0.1 मार्शमेलो पर चलता है जिसके उपर कंपनी की अपनी स्किन का इस्तमाल हुआ है डूल फाइब में यूजर इंटरफेस के कई फीचर में बड़े बदलाव किये गये है Micromax का Safe Switch फीचर छाप छोड़ने में काम्याब रहा है यह फीचर आपके नीजी डेटा को चोरी होने से बचाता है इस फीचर की मदद से आप फोन को टर्न आउफ करने से रोक सकते हैं और इस तरह से अपने हैंडसेट को चोरी होने के बाद ट्रैक कर पाएंगे Device Secure Wall Technology के साथ आता है इसकी मदद से आप अलग fingerprint के जरिये दूसरा profile भी बना पाएंगे Dual 5 में Customizable Smart Key भी है इसकी मदद से आप फोन को unlock किये बिना किसी खास app को खोल सकेंगे रिव्यू के दौरान हमने पाया कि Benchmark टेस्ट या फारफुल ग्राफिक्स वाले गेम खेलने या लंबे समय तक कैमरा इस्तमाल करने पर फोन थोड़ा गर्म हो जा रहा था Micromax Dual 5 की Call Quality बहतरीन है और यह Voice Over LTE को सपोर्ट करता है बैक पैनल पे मौझूद fingerprint सेंसर तेजी से काम करता है और इसका इस्तमाल सेलफी बटन या अनिगेस्चर कंट्रोल के लिए भी किया जा सकता है बैटरी 32 mAh की है जो Quick Charge 3.0 को सपोर्ट करती है आम इस्तमाल में बैटरी आसानी से एक दिन तक चल गई Micromax Dual 5 ने हमें Overall Performance और Dual Camera Setup के मामने में चौंकाया है कंपनी ने इसके अत्रिक्ट एक साल की मुफ्त replacement warranty भी दी है जो इस price range के लिए अपने किस्म की पहली कोशिश है 24,999 रुपे वाले Micromax Dual 5 की भरत Honor 8 और Vivo V5 Plus से होगी OnePlus 3T को भी इसकी चनौती के तौर पर ही देखा जाएगा तो यह था Micromax Dual 5 का रिव्यू अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो नीचे दीके लाइक बटन को क्लिक करें स्मार्टफोन के रिव्यू और फीचर के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना न बोलें इंदी में लिट्टस्टिक नूस पढ़ने के लिए hi.gadgets360.com पर लॉग इन करें